Hello everyone and welcome to BHU Pathshala. मैं हूं आदित्य सिंह और आज आप देख रहे हैं जीके एंड जीएस की Top 700 की एक एमसीक्यू की सीरीज चल रही है। इसका ये एट्थ वीडियो है, यानी कि एट्थ वीडियो लेक्चर में हम 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं। आपको ऑलरेडी पता होगा कि ये जो सीरीज चल रही है ये टोटली बाइलिंगुअल है और इसी के साथ साथ आपको ये भी पता होगा कि इसका पीडीएफ आपको ऐप पे मिल जाता है और अब जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगा। ये जो आपका सीरीज चल रहा है ये BHU, AU, J M U, sorry J M I, A M U, D U और हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए विदाउट एनी डिले इसको स्टार्ट करेंगे। और ऑलरेडी मैं आपको बताना चाहूँगा इसके बारे में, आपको पता भी है, मैं फिर भी बताना चाहूँगा कि बाइलिंगुअल है और उसी के साथ साथ यहाँ पर हम हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सारे सेक्शंस को कवर करेंगे। बट अभी जो हमारा फोकस है वो करंट अफेयर्स पे है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है और ऑलरेडी मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके जो भी 120 क्वेश्चन यानी 140 क्वेश्चन है ऑलरेडी वो हम डिस्कस कर चुके हैं पर वीडियो। अभी हमारा जो पेस है, स्पीड है वो 20 क्वेश्चंस का है। यहाँ पे हमारा 141st क्वेश्चन है, recently PM Vani is in news, what is its full form. और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा लास्ट वीडियो में आप सबने बहुत अच्छा आंसर किया था, तो जो भी आपको बोला जाए वो आप ज़रूर आंसर करा करें, that is very much fine. और काफ़ी वो बेहतर भी लगता है, काफ़ी हमें भी अच्छा लगता है कि जो भी चीज़ आपको बोली जा रही है वो आप करते भी हैं। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, ठीक है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? Prime minister wifi access network interface, ये इसका एग्जैक्ट आंसर होगा, पीएम वानी का जो फुल फॉर्म है। इसी के साथ साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलेंगे और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वन हंड्रेड फोर्टी सेकेंड यानी एक सौ बयालीसवां प्रश्न है इस सीरीज़ का। How many Khelo India sports centres will be opened in India as recently stated by the sports minister Kiren Rijiju. अब देखिए ये जो यहाँ पे बात की जा रही है, अब आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे क्यों स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो है वो किरण रिजिजू की बात की जा रही है। तो देखिए जुलाई 2021 में जब आपका मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ है, चेंजेस हुए हैं, तो अब जो है वर्तमान में स्पोर्ट्स मिनिस्टर वो अनुराग ठाकुर हैं और उस टाइम पे कौन थे, तो वो थे हमारे किरण रिजिजू जी थे, ठीक है। ये भी चीज़ आपको पता होना चाहिए। और राइट now जो है वो कितने सेंटर्स ओपन करे जाएंगे, तो वो वन थाउजेंड जो है वो सेंटर्स ओपन करे जाएंगे। ये भी सारे फैक्ट आपको याद रखने होंगे। चलिए आगे चलते हैं। ये जुलाई 2021 से पहले की बात है, इसलिए यहाँ पे स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू लिखा हुआ है। लेकिन अब आपसे अगर पूछा जाए कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है तो आपको अनुराग ठाकुर बताना होगा, ठीक है। मैंने शॉर्ट फॉर्म में एटी लिख दिया है जिससे आपको याद रहे। आगे चलते हैं। Recently Smash 2000 plus is in news as Indian Navy is going to procure it. What exactly is Israeli Smash 2000 plus, ठीक है, वो क्या है आखिर ये आपसे पूछा जा रहा है। हाल ही में स्मैश 2000 प्लस खबरों में है क्योंकि भारतीय नौसेना इसे खरीदने जा रही है। वास्तव में इजरायली स्मैश 2000 प्लस क्या है, तो ये जो है ये आपका एंटी ड्रोन सिस्टम है, ठीक है। ये क्या है, एक एंटी ड्रोन सिस्टम है। आपको इतना ही जानना है इसके बारे में, बहुत फैक्ट्स भी आपको जान के बहुत कुछ नहीं करना है। एमसीक्यू टाइप से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वही आपको अटेम्प्ट करके आना है। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न है इस सीरीज़ का।
Which union territory was recently declared the first hundred percent organic union territory? किस केंद्र शासित प्रदेश को हाल ही में पहला हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका बी, that is Lakshadweep. अगर आपसे स्टेट पूछा जाएगा तो स्टेट में क्या आपका हो जाएगा, स्टेट का एस एस यानी कि स्टेट का मतलब सिक्किम, ठीक है। सिक्किम पहला राज्य है जो कि हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट है। चलिए आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है इस सीरीज़ का। Finance Minister of India Nirmala Sitharaman has been included in the Forbes 2020 list of 100 most powerful women. What is her rank? Bharat की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को फोर्ब्स 2020 की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया गया है। तो उनकी रैंक क्या है हमें ये बताना है। तो उनका जो रैंक है वो फोर्टी फर्स्ट है। यहाँ पे ये टी एच जो है वो बाई मिस्टेक लिखा गया है, यहाँ पे फोर्टी फर्स्ट ऐसे होना चाहिए, ठीक है, यानी इकतालीसवां स्थान है उनका। चलिए आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ यूँ है। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, who has inaugurated new parliament building in December 2020 at Sansad Marg. हाल ही में किसने दिसंबर 2020 में संसद मार्ग पर नए संसद भवन का उद्घाटन किया है? सो जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है, उन्होंने इसका उद्घाटन किया हुआ है। आगे आप रामनाथ कोविंद जी के बारे में जानते होंगे, वो हमारे वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति हैं। वेंकैया नायडू जी हमारे उपराष्ट्रपति that is vice president. Om Birla ji जो है वो हमारे लोकसभा के स्पीकर यानी कि लोकसभा के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं वन हंड्रेड फोर्टी सेवन्थ क्वेश्चन के बारे में। Who has inaugurated new parliament building in, देखिए same question by mistake repeat हो गया बट कोई बात नहीं, फिर भी इसका एग्जैक्ट आंसर देख लेते हैं, तो वो नरेंद्र मोदी जी होंगे। आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which police station has become the best performing police station in the country 2020? कौन सा पुलिस स्टेशन देश का सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला पुलिस स्टेशन बना है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका कौन सा स्टेशन है, पुलिस स्टेशन है, तो है ये आपका नोंगपोक सेकमाई, ठीक है, नोंगपोक सेकमाई। अब ये नोंगपोक सेकमाई कहाँ है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये आप ज़रूर बताएंगे क्योंकि आप जब भी आंसर करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है और ख़ुद आपको भी बहुत बेहतर लगता होगा। चलिए आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है एक सौ उनचासवां प्रश्न है इस सीरीज़ का। Recently we have observed Indian Navy Day on fourth of December, ठीक है, यानी हम चार दिसंबर को नेवी डे मनाते हैं, यानी अब दिसंबर की बात की जा रही है, दिसंबर 2020 की। Which is the biggest command of Indian Navy? आपसे प्रश्न इसलिए मैं आपको दिसंबर का भी कवर करा रहा हूँ क्योंकि ऑलमोस्ट वन ईयर के आपसे करंट अफेयर्स पूछे जाते हैं, तो हम क्यों रिस्क लें, चांसेस are there आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएं। और लास्ट ईयर के आप जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्जाम हुए तो वहाँ पे आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट वन ईयर के ही पूछे जाते हैं। तो चलिए जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा that will be Visakhapatnam. Visakhapatnam किस राज्य में है, मैंने आपको कई बार डिटेल में बताया है, किस राज्य की राजधानी भी है वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। आगे चलते हैं, उससे पहले और भी कुछ फैक्ट्स देख लीजिए। चेन्नई जो आपका कहाँ पड़ता है, तो चेन्नई आपका मद्रास यानी इसका पुराना नाम है और ये पड़ता है आपका तमिलनाडु में। उसी के साथ साथ अगर बात करी जाए कोलकाता, तो कोलकाता आपका पड़ता है वेस्ट बंगाल में, जहाँ की वर्तमान में सीएम कह लें या फिर मुख्यमंत्री कहें तो वो कौन है, तो ममता बनर्जी हैं। और जगदीप धनखड़ जो है वहाँ के क्या हैं, वर्तमान में गवर्नर हैं। चलिए आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, who became the first transgender woman to play football in Argentina. हाल ही में अर्जेंटीना में खेल फुटबॉल खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला कौन बनी है? ऑलरेडी मैंने बताया है, फिर भी मैंने इस क्वेश्चन को आपको लिए सेट किया हुआ है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, Mara Gomez. Mara Gomez will be the exact answer of this question. आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है हमसे, we have observed international day of banks on which date. हमने बैंकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया है, वो कब मनाया है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा आपका चार दिसंबर, ठीक है। किस डेट को मनाया हमने, तो चार दिसंबर को मनाया है। आगे चलते हैं, which country has topped global terrorism index 2020। किस देश ने वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020 में टॉप किया है, यानी शीर्ष पर रहा है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो कोई और देश नहीं, वो अफगानिस्तान है। इसकी राजधानी कहाँ है? राजधानी इसकी काबुल में है और इसकी जो करेंसी है वो अफगान अफगानी है, ठीक है, अफगान अफगानी है। It's all right. Iran के बारे में आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि इसकी राजधानी कहाँ है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा में है, फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। ईरान के बारे में आपको यहाँ पे लिखना है कि इसकी राजधानी कहाँ है। दो मैं आपको बताऊंगा और आप एक बताएंगे, तो ऑलरेडी मैंने आपको इसको भी बता के रखा हुआ है। आइए आगे चलते हैं और हमारा अगला क्वेश्चन है, which pair among the following has been declared Time magazine's person of the year 2020। निम्नलिखित में से किस जोड़ी को टाइम मैगजीन का पर्सन ऑफ द ईयर 2020 घोषित किया गया है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका जो बाइडन और कमला हैरिस, ठीक है। जो बाइडन जो वर्तमान में यूएस के यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं और कमला हैरिस जो वहाँ पे वर्तमान में वाइस प्रेसिडेंट हैं और वहाँ की फर्स्ट लेडी वाइस प्रेसिडेंट हैं, यानी कि यूएसए की फर्स्ट लेडी वाइस प्रेसिडेंट हैं। चलिए यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं, आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 154th question of this series says, a book The Hitman is in news, who is the author of this book? एक किताब द हिटमैन खबरों में है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए जी, ये बुक है द हिटमैन, ये रोहित शर्मा पे बेस्ड है और ये जो है काफ़ी न्यूज़ में है, तो इससे ये क्वेश्चन बन सकता है कि इसके लेखक कौन हैं। तो इसको जो लेखक हैं वो हैं आपके विजय लोकपल्ली एंड जी कृष्णन, ठीक है, विजय लोकपल्ली एंड जी कृष्णन। आगे चलते हैं और हमारा अगला क्वेश्चन है, who has won 2020 Bahrain Grand Prix award? तो 2020 बहरीन ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार किसने जीता है? So the exact answer of this question would be, ये आपका हो जाएगा लेविस हैमिल्टन, ठीक है। किसने जीता है? तो ये जीता है आपके लेविस हैमिल्टन ने। अब देखिए आपको एक और ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे मनोज सिन्हा का। तो मनोज सिन्हा के बारे में आपको जानना होगा कि मनोज सिन्हा जो है वो वर्तमान में क्या हैं, एलजी हैं, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। अब ये कहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वो ऑलरेडी वो BHU के एलुमनाई भी रह चुके हैं, मैंने आपको ऑलरेडी कुछ वीडियोज़ में बताया हुआ भी है। आगे चलते हैं 156 क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। West Bengal cabinet approves construction of state's first deep sea port, name the place where it will be constructed. प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल मंत्रिमंडल ने राज्य के पहले समुद्री बंदरगाह के निर्माण को मंजूरी दी है, उस जगह का नाम बताएं जहां इसका निर्माण किया जाएगा। So the exact answer would be Tajpur. इसका निर्माण कहाँ किया जाएगा, तो वो बंगाल के ताजपुर में किया जाएगा। अब देखिए ये बात करी जा रही है कि यहाँ पे गहरे यानी कि पहले गहरे समुद्री बंदरगाह की बात की जा रही है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। So the exact answer would be Tajpur. आप हल्दिया के बारे में जानते होंगे, हल्दिया एक पोर्ट है वहाँ पे। फरक्का के बारे में भी आप जानते होंगे, फरक्का में बैराज भी एक है। ऑलरेडी ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently a new species of frog that is Spirotheca has been found in which city. हाल ही में फ्रॉग यानी कि मेढक का एक नई प्रजाति जो है वो पाई गई है। स्पायरोथेस्का कैसे कह लें या फिर स्पायरोथेका कहें तो ज़्यादा बेटर होगा कि एक नई प्रजाति किस शहर में पाई गई है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका बेंगलुरु होगा। बेंगलुरु की स्पेलिंग में B E N G U L U रहेगा, ठीक है, बेंगलुरु होगा। बट स्पेलिंग ठीक है, थोड़ा बहुत मिस्टेक्स हो जाते हैं, but now it's all right. I hope कि ये स्पेलिंग सही भी है, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है ये स्पेलिंग सही है, बेंगलुरु। और उसी के साथ साथ आपको ये भी पता होगा कि बेंगलुरु को हम यहाँ पे क्या कहते हैं, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी कहते हैं, ठीक है, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी कहते हैं। यहाँ तक सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। बाकी भुवनेश्वर जो है वो आपका उड़ीसा में पड़ता है, इसी के साथ साथ कलकत्ता वेस्ट बंगाल में और चेन्नई आपका मद्रास में, सॉरी मद्रास इसका पुराना नाम है, ओल्ड नेम है, और ये पड़ता कहाँ पे, तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है। ये सारे फैक्ट आपको क्लियर होंगे। हम आगे चलते हैं, हमारा 158 क्वेश्चन है इस सीरीज़ का। Recently in which state Suryadhar lake has been inaugurated. हाल ही में किस राज्य में सूर्यधर झील का उद्घाटन किया गया है? So the exact answer of this question would be, यानी कि सही उत्तर होगा इसका आपका उत्तराखंड में, ठीक है। ये किस राज्य में इसका उद्घाटन किया गया है, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा आपका उत्तराखंड में। उत्तराखंड के बारे में अगर बात की जाए तो वहाँ के पुष्कर सिंह धामी जो है वहाँ के सीएम हैं, यानी कि मुख्यमंत्री हैं, और बेबी रानी मौर्य जो है वहाँ की गवर्नर हैं। ये सारे फैक्ट आपको पता होगा। हरियाणा के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया है, मनोहर लाल खट्टर, और गवर्नर कौन है आप एक बार ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तमिलनाडु के बारे में मैंने बताया एम के स्टालिन वहाँ के सीएम हैं। गवर्नर कौन है आप ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। उत्तर प्रदेश के बारे में आप सब जानते हैं, सीएम योगी आदित्यनाथ जी हैं और यहाँ के गवर्नर आनंदीबेन पटेल जी हैं। ये सारे फैक्ट क्लियर हो चुके हैं। आगे चलते हैं। Recently ISRO launch C M S zero one satellite in December two thousand twenty. It is in which state, in sorry it is which type of satellite, ये पूछ रहा है प्रश्न आपसे कि हाल ही में इसरो ने दिसंबर 2020 में सी एम एस ज़ीरो वन सैटेलाइट लॉन्च किया है, यह किस प्रकार का सैटेलाइट है? So the exact answer of this question would be, ये कैसा है? तो ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। अब सी एम एस आपको दिख रहा है तो सी एम से ही आपको एक ट्रिक मिल गई, कम्युनिकेशन, और एस से आपका सैटेलाइट। तो ये सारी चीज़ आपको क्लियर हो गए होंगे। इसरो के बारे में बहुत सारे फैक्ट हमने बार बार लगातार कई वीडियोज़ में डिस्कस किए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि अब इसरो के बारे में डिस्कस करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं और यहाँ पे हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो लेक्चर का, और ये क्वेश्चन हमसे कुछ यूँ इस प्रकार कह रहा है कि national energy conservation day is celebrated every year on. राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस हर साल मनाया जाता है, वो किस तिथि को मनाया जाता है, किस डेट को मनाया जाता है? So the exact answer would be चौदह दिसंबर को ये आपका मनाया जाता है। ये सारे क्वेश्चंस रहे। I hope आपको क्वेश्चंस के आंसर समझ में आए होंगे, क्वेश्चन समझ में आया होगा। टिल then खुश रहिए, पढ़ते रहिए, stay connected and stay tuned with us. और जो भी आपको पीडीएफ चाहिए आप उसके लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, और उसी के साथ साथ ऐप पे भी आपको पीडीएफ मिल रहा होगा। अगर प्रीमियम कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए भी वीडियोज़ को, कमेंट भी करिए जो भी आपके मन में कमेंट्स आते हैं, और इसी के साथ साथ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिए। Till then keep watching BHU Pathshala. Thank you so much, और तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए, बस इतना ही कहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।